Hello students, welcome to study for civil services. मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha and guys twenty third of June 2020 का current affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप UPSC प्रीलिम्स 2020 में अपीयर हो रहे हैं तो आप हमारे 100 डेज के क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर हमारी टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है आप लोगों के लिए जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इससे रिलेटेड कंप्लीट जानकारी आपको इस नंबर पर मिल जाएगी। इसको इस जो पेड कोर्स है इसको कैसे ज्वाइन करना है और जो भी अगर आपको कोई भी डाउट है इस पेड कोर्स से रिलेटेड या कुछ भी और दूसरे कोर्सेज अगर आपको चाहिए civil services की तैयारी के दौरान, जैसे कि मेंस के लिए भी हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, हमारे पूरे UPSC की अगर आप पूरी तैयारी करना चाहते हैं, कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं या वेरियस स्टेट civil services की तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारे कोर्सेज जो है वो आप लोग के लिए अवेलेबल हैं। तो सभी जानकारी आप लोग को इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके मिल जाएगी, राइट। तो अब चलिए फटाक से लेक्चर को शुरू कर लेते हैं, समय ना वेस्ट करते हुए। तो जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1 2 3 4 देखने को मिलता है, तो यहाँ पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग news को कवर करते हैं। सबसे पहले पेपर 1 से रिलेटेड हम लोग टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, then we will move on to paper 2, फिर पेपर 3 की news को कवर करेंगे। सो गाइस, जैसा कि आप लोग ने सभी ने देखा था कि 21 जून को सूर्य ग्रहण लगा था, तो हम लोग थोड़ी सी बातें सोलर एक्लिप्स से रिलेटेड करेंगे जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है। इसमें यहाँ पर हम लोग ring of fire, diamond ring, तो ऐसे टर्म्स को भी देखेंगे थोड़ा सा जो कि एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। तो सोलर एक्लिप्स के बारे में बेसिक जानकारी आप सभी लोगों को है, एनसीईआरटी में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि सोलर एक्लिप्स कब होता है, क्या कंडीशन होती है सोलर एक्लिप्स की। तो बेसिक चीज जान लो कि जब मून जो होता है वो धरती और सूर्य के बीच में आ जाता है तब सूर्य ग्रहण होता है। जब मून जो होता है वो सूर्य के कुछ पोर्शन को या फिर पूरे के पूरे तरीके से सूर्य को छुपा लेता है, उस सन जो है वो विजिबल जब धरती पर नहीं होता है, तब उस कंडीशन पर सोलार एक्लिप्स सूर्य ग्रहण हम लोग को देखने को मिलता है। यहां पर मेन जो इंपॉर्टेंट बात है गाइस, ये तीन प्रकार सूर्य एक्लिप्स के हैं, सोलार, सोलार मतलब एक्लिप्स के सूर्य ग्रहण के हम लोग को देखने को मिल रहे हैं तीन टाइप्स, तीन प्रकार, ये आपको याद रहने चाहिए। एक है टोटल सोलार एक्लिप्स, दूसरा है पार्शियल सोलार एक्लिप्स और तीसरा है एनुलर सोलार एक्लिप्स। तो ये तीनों ही आप इस फिगर में आप देख सकते हो। जैसे कि total solar eclipse, total solar eclipse कब होता है? जब पूरी तरह से मून जो है, चांद जो है वो सूर्य को ढक देता है, यानी कि इस प्रकार की पोजीशन पर मून जो होता है वो धरती के सामने होता है कि धरती से जो सूरज जो है वो पूरी तरह से नहीं दिखाई देता, टोटली इनविजिबल हो जाता है। तो वो वाली जो कंडीशन होती है वो टोटल सोलर एक्लिप्स की होती है। इस टोटल सोलर एक्लिप्स में सिर्फ हम लोग को डायमंड रिंग देखने को मिलती है। इस प्रकार की आप देख सकते हो, आपको लाइट जो दिखाई दे रही है इसको डायमंड रिंग कहा जाता है, क्योंकि इस समय पर पूरी तरह से मून जो है वो इस प्रकार की पोजीशन पे रहता है धरती के सामने की, धरती के कुछ एरिया से सूर्य जो है वो बिल्कुल गायब हो जाता है, दिखाई नहीं देता। तो इस कंडीशन को टोटल सोलर एक्लिप्स कहते हैं और इसको डायमंड रिंग भी कहा जाता है। तो ये चीज रट लीजिएगा, याद रख लीजिएगा, कभी-कभी डायरेक्टली आ जाती है।
पार्शियल सोलर एक्लिप्स की बात करें तो पार्शियल सोलर एक्लिप्स में हम लोग को क्या देखने को मिलता है कि मून जो होता है वो कुछ पोर्शन सूर्य का ढक लेता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला जो ब्लैक वाला जो आपको एरिया दिखाई दे रहा है ये मून का दिखाई दे रहा है और ये पीछे वाला सूर्य का है, सन का है। तो मून जो है वो थोड़ा सा एरिया, थोड़ा सा पोर्शन जो है वो सूर्य का ढक देता है, ठीक है। इसके अलावा ये वाला जो आप देख रहे हो तो इसमें आप क्या देख सकते हो, इसमें एक चीज तो आप देख सकते हो कि ये टोटल सोलर एक्लिप्स नहीं हुआ, पूरी तरह से मून ने सूर्य को जो है वो नहीं ढक पाया, ठीक है। यानी कि हम देख सकते हैं कि जो सूरज जो है उसका कुछ एरिया, कुछ पोर्शन जो है वो आप लोग को साफ यहाँ पर नजर आ रहा है, ठीक है। और इस प्रकार की जो साइट आपको जो दिखाई दे रही है, जो विजन आपको दिखाई दे रहा है, इसको जो है वो रिंग ऑफ फायर कहते हैं। आप देख सकते हो इस प्रकार से एक रिंग बन गई है, आग की रिंग हम लोग को ये देखने को मिल रही है, राइट। तो ये जो है ये एनुलर सोलर एक्लिप्स होती है। और एनुलर सोलर एक्लिप्स और टोटल सोलर एक्लिप्स में डिफरेंस क्या है कि टोटल सोलर एक्लिप्स में पूरी तरह से ढक लेता है मून सूर्य को, चाँद जो है वो सूरज को पूरी तरह से ढक लेता है। एनुलर में ये पूरी तरह से नहीं ढकता, कुछ पोर्शन जो है वो इसका सूरज का विजिबल होता है धरती से, ठीक है। तो ये इसका एक मेन डिफरेंस है। इसके अलावा एक और चीज आपको पता होनी चाहिए, एनुलर सोलर एक्लिप्स और टोटल सोलर एक्लिप्स ये दोनों जब होते हैं तब उस समय पार्शियल सोलर एक्लिप्स भी होता है, क्योंकि धीरे-धीरे करके ये पूरी, पूरी, पूरा इवेंट होता है। तो जब धीरे-धीरे करके पूरा इवेंट होता है तो आप देख सकते हैं कि ऑब्वियस ही बात है कि अगर मून को पूरा ढकना है सूरज को, या फिर सूरज को इस प्रकार से ढकना है कि कुछ एरिया जो है वो सूरज का दिखाई दे, तो उस समय भी, भी ये वाली कंडीशन आपको देखने को मिलेगी मिलेगी। थोड़ा-थोड़ा मून जो है वो एंटर होता जाएगा तो थोड़ा-थोड़ा पार्शियल सोलर एक्लिप्स हम लोग को देखने को मिलता ही रहेगा। समझ रहे हो बातों को, अंडरस्टैंड कर पा रहे हो चीजों को? तो टोटल सोलर एक्लिप्स और एनुलर सोलर एक्लिप्स इन दोनों में ही हम लोग को पार्शियल सोलर एक्लिप्स भी देखने को मिलता है, क्योंकि ऐसे स्टेटमेंट वाइज कंफ्यूजिंग चीजें आपसे जो है वो पूछी जा सकती है यूपीएससी में। तो आप थोड़ी सी चीज अपने दिमाग में रखिएगा कि जब ये जो टोटल सोलर एक्लिप्स और एनुअल सोलर एक्लिप्स होता है तब उस समय दोनों टाइम पर हम लोग को पार्शियल सोलर एक्लिप्स भी देखने को मिलता है। फिर जब पार्शियल सोलर एक्लिप्स होता रहता है तो फिर कुछ समय बाद फिर साइंटिस्ट रिसर्चर डिसाइड करते हैं कि ये टोटल सोलर एक्लिप्स हुआ है या फिर एनुलर सोलर एक्लिप्स हुआ है, क्योंकि ये कुछ एरिया पर हम लोग को दिखाई देता है धरती में, ये धरती में पूरे एरिया पर नहीं दिखाई देता क्योंकि धरती पूरी गोल भी है, राइट। और ऊपर से अ, अगर हम लोग धरती की बात करें और चाँद की बात करें और सूरज की बात करें तो इनके जो स्ट्रक्चर है वो भी अलग-अलग हैं। धरती जो है वो बड़ी है चाँद से और सूरज तो आप जानते हैं कि सभी से बड़ा हम लोग को देखने को मिलता है। बट ये होता कैसे, ये मून जो है वो किस प्रकार से ढक लेता है सूरज को? तो देखो ऑब्वियस ही बात है, अगर आप इस एरिया पे खड़े होगे तो आप जब देखोगे ऊपर तो आपको अंधेरा दिखाई देगा, बट इस एरिया पर जो व्यक्ति खड़ा होगा इस एरिया पर या फिर इस एरिया पर, तो उसको पूरा अंधेरा नहीं दिखाई देगा क्योंकि उसके पास विजन जो है वो वास्ट है। और मून क्या करता है, कुछ एरिया का विजन जो है वो ब्लॉक कर देता है। यानी कि अगर आप यहाँ पर खड़े होंगे तो ऊपर आप स्ट्रेट देखोगे तो आपको ये नहीं दिखाई देगा। सेम बिल्कुल वैसे ही बात हो रही है जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप समझो कि आप धरती पे खड़े हो और आपके बिल्कुल सर के ऊपर एक एरोप्लेन जा रहा है, तो अगर आपको उस एरोप्लेन को देखना है, राइट, सर के ऊपर अच्छे से आपको देखना है, तो आप या तो आगे होगे या पीछे होगे। अगर आप पीछे होगे तो आपको देखो ये क्लियर दिखाई देगा, और अगर आप इसके ऊपर होगे तो आपको प्लेन, जैसे कि मान के चलो, चलो एक और कंडीशन रखते हैं, प्लेन के पीछे जो है वो एक तारा है, राइट, या फिर प्लेन के पीछे एक प्लेन है, दोनों, दोनों प्लेन जो है वो एक साथ चल रहे हैं, ठीक है, एक ही डायरेक्शन पे हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। ये प्लेन थोड़ा बड़ा बन गया, ठीक है, दोनों प्लेन जैसे आप देखो ये नीचे भी एक प्लेन है, ये ऊपर भी एक प्लेन है, ठीक है, तो ये दोनों चल रहे हैं और आप जो है वो यहाँ पर नीचे खड़े हो। अगर, अगर आपको ऊपर वाला प्लेन देखना है तो आपको नहीं दिखाई देगा, क्योंकि ये, ये वाले नीचे वाले प्लेन ने आपके ऊपर वाले प्लेन की साइट जो है वो ब्लॉक कर दी है, विजन आपका ब्लॉक कर दिया है। बट अगर आप पीछे चले जाओ या आगे चले जाओ, अपने डिस्टेंस को थोड़ा सा इधर उधर कर लो आप, तब आप आसानी से दोनों प्लेन्स को जो है वो देख सकते हो। सेम बिल्कुल वैसे ही है, मून क्या करता है, नीचे वाले जो यहाँ पर जो लोग हैं उनके लिए ये सूरज को ब्लॉक कर देता है, बट जो धरती गोल है और ऑब्वियस ही बात है कि धरती से बड़ा तो चाँद है नहीं, राइट, तो यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति होंगे इस एरिया पर या इस एरिया पर या फिर किसी भी एरिया पर, तो उनको जो है वो सूरज दिखाई देगा। तो एक और चीज आपको समझनी है कि जो ये टोटल सोलर एक्लिप्स होता है या एनुलर सोलर एक्लिप्स होता है, तो ये एक छोटे से एरिया पर ही विजिबल होता है, ये पूरे एरिया पर विजिबल नहीं होता, ठीक है। तो ये वाली चीज भी आपको बतानी चाहिए और बहुत ही कम चंद सेकंड्स के लिए ये इवेंट होता है, ठीक है, ये वाली बात भी आपको बतानी चाहिए, क्योंकि पूरी चीज जो है वो मूव कर रही है, हम लोग को देखने को मिल रहा है सूरज को छोड़ के, राइट। बाकी चीजें तो आप जानते हो कि चाँद जो है वो धरती के चक्कर लगा रहा है और धरती भी जो है वो सूर्य के चक्कर लगा रही है, तो एक मूवमेंट हम लोग को देखने को मिलता ही है, राइट। इसके अलावा जब सन, मून और अर्थ एक सिंगल डायरेक्शन में होते हैं तब ये वाला इंसिडेंस होता है टोटल सोलर एक्लिप्स का भी और एनुलर सोलर एक्लिप्स का भी। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए, ठीक है। अब पार्शियल सोलर एक्लिप्स में मैंने आपको बता ही दिया कि कुछ पोर्शन जो होता है वो हम लोग को यहाँ पर सन का देखने को मिलता है और थोड़ा सा पोर्शन पर ही ग्रहण लगता है, यानी कि पार्शियल में जो ग्रहण लगता है सूरज के ऊपर वो कुछ चंद थोड़े से, यानी कि बहुत ही छोटे से पोर्शन पर लगता है, बाकी जो सूरज जो है वो हम लोग को क्लियरली विजिबल होता है। तो ये पार्शियल सोलर एक्लिप्स की कंडीशन हम लोग को नजर आती है। एनुलर सोलर एक्लिप्स की बात करें तो देखो ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अभी हुआ है, अभी जो हुआ है ये एनुलर सोलर एक्लिप्स हुआ है, टोटल सोलर एक्लिप्स नहीं हुआ। इस समय जो है वो हम लोग को रिंग ऑफ फायर देखने को मिला है, इसलिए मैंने आप लोग को रिंग ऑफ फायर पर ज्यादा जो है वो स्ट्रेस दिया है, ठीक है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को एक पता होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए। इस कंडीशन पे क्या होता है, एनुलर सोलर एक्लिप्स में मून जो होता है वो पीछे होता है। ये सेम वही वाली कंडीशन जो मैं भी, मैंने भी आपको एक्सप्लेन करी, ठीक है। इस कंडीशन में आप देखो तो ये मून जो होता है वो थोड़ा सा पीछे चला जाता है। आप देखो मून अगर यहाँ पर है तो इस वाले एरिया पर टोटल सोलर एक्लिप्स हो रहा होगा, बट अगर मून थोड़ा सा पीछे चले जाएगा, राइट, जैसे कि मान के चलो ये अभी मून यहाँ पर है, ठीक है, ये पूरा कवर किया हुआ है, मान के चलो मून ने सूरज को, राइट, और धरती के ये काफी नजदीक है। बट अगर ये थोड़ा सा दूर हो जाए, जैसे कि ये धरती है, ये मून है, ठीक है, मैं मान एक, एक और अच्छे तरीके से आपको समझाता हूँ। चलो ये आप एक लाइन ले लो, ठीक है, ये एक एरिया है, एक बाउंड्री है, ठीक है, ये सर्कल हम लोग बना लेते हैं। तो मान के चलो कि ये इस पोर्शन पर धरती तो पूरी गोल है, ठीक है, मान के चलो, बट ये लाइन वाला जो पोर्शन है उस समय पूरा सोलर एक्लिप्स हो रहा है और टोटल सोलर एक्लिप्स, और यहाँ पर जो है वो क्या है, सूर्य है। तो अभी इस एरिया पर क्या किया, मून ने सूरज को पूरी तरह से ढक लिया। बट इस जगह पर अगर हम लोग को एनुलर सोलर एक्लिप्स चाहिए तो इस पर अगर आप पीछे ले जाओगे तो ऑब्वियस ही बात है, थोड़ा सा अगर आप पीछे लेके जाओगे तो ये वाला जो एरिया होगा ये उसका कुछ पोर्शन, कुछ एरिया जो है वो ढक लेगा, यानी कि वो दिखाई देगा आपको, अ, सूरज का ये वाला एरिया। जैसे कि मान के चलो ये और ये, ठीक है, इसको और अच्छे से समझाता हूं मैं आप लोग को, ठीक है। ये अब देख के चलो आप कि ये आपको ये वाला जो खाली एरिया दिखाई दे रहा है दोनों तरफ, तो यहाँ से आपको, आप अगर यहाँ पे खड़े हो तो आपको दिखाई देगा, ऑब्वियस ही बात है सूरज। बट अगर आप देखोगे कि ये वाला जो पोर्शन एकदम नजदीक नजदीक होता जाएगा तो ये एक्सपेंड भी करेगा, एकदम नजदीक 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 हो रहा है, ठीक है। अगर ये एकदम नजदीक होता जाएगा तो आप देखो ये किस प्रकार से ये जो है वो उसने पूरा ढक लिया। अब यहाँ पर आप लोग खड़े हो गए तो आपको क्या पीछे से सूरज दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। बट अगर मून अगर पीछे जाता है, अगर आप देखो मून अगर पीछे जा रहा है तो आप देखो कि वो डिस्टेंस जो है, मैं इसको कुछ नहीं छेड़ रहा हूं, बट आप देखो ऑटोमेटिकली ये वाला जो डिस्टेंस है वो बनता जा रहा है, ठीक है। एक बार और फिर देखना, गौर करना, फिगर पे गौर करना, ठीक है। आपको ये पूरा जो खाली वाला जो एरिया आपको ये दिखाई दे रहा है, ये ऊपर भी खाली है और ये नीचे भी खाली, ठीक है। अब मैं कुछ नहीं करूंगा, इसको जो है मून को जो है वो धरती के बिल्कुल नजदीक लेके जाऊंगा। तो ये देखो आप, ये आ रहे हो, आ रहे हो, आ रहे हो, ये गया तो इसने पूरा कवर कर लिया, ठीक है, पूरे एरिया को कवर कर लिया। बट अगर ये पीछे जाएगा तो हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है कि सूरज का कुछ पोर्शन हमको दिखाई देगा। तो एनुलर सोलर एक्लिप्स में क्या होता है, जो मून जो होता है उसको थोड़ा सा दूर जाना जरूरी होता है, ठीक है। अगर मून थोड़ा सा धरती के दूर है तब ये एनुलर सोलर एक्लिप्स हम लोग को देखने को मिलेगा। बट अगर मून की पोजीशन धरती के नजदीक है, पास है, तब हम लोग को नहीं देखने को मिलेगी। अंडरस्टैंडिंग द पॉइंट. तो ये चीज यहां पर आप लोग को क्लियरिटी रखनी है, ये कंसेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए, ठीक है। अब इसमें मून जो होता है वो पूरी तरह से सन को ब्लॉक, ब्लॉक नहीं करता, वो मैंने आपको बताया हुआ है। और इस समय रिंग ऑफ फायर की कंडीशन डेवलप होती है, और जो टोटल सोलर एक्लिप्स है उस समय डायमंड रिंग की कंडीशन डेवलप होती है, ठीक है। तो ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए। और मून के दो शैडोज होते हैं, ये वाली बात आप लोग को पता होनी चाहिए। एक शैडो का नाम है उमरा और दूसरा है नुमरा। तो नुमरा और उमरा, तो ये दो जो टर्म्स भी आप लोग याद रखो, कभी-कभी ऐसे टर्म्स भी आ जाते हैं। उमरा और नुमरा में क्या होता है, अब देखो आप ये देखो, ये मून है, मून जो है वो पूरी तरह से जिस रीजन पर जो है वो सोलर एक्लिप्स कर देता है, जैसे कि मान के चलो टोटल सोलर एक्लिप्स जिस रीजन पर पूरी तरह से हो जाता है, या फिर एनुलर सोलर एक्लिप्स भी जिस रीजन पर पूरी तरह से होता है हम लोग को नजर आता है, तो उस एरिया को जो है वो उमरा कहते हैं। और बाकी जो एरिया है, जैसे ये धरती का ये वाला एरिया, इस तरफ वाला एरिया, जैसे कि मान के चलो ये जो, जो बिल्कुल डार्क शेडो जो आपको दिखाई देती है, तो वो वाला रीजन ये मान के चलो कि ये उमरा की है, और जो लाइट शेडो आप लोग को दिखाई देती है वो नुमरा की है। यानी कि इस रीजन पर या तो फिर पार्शियल सोलर एक्लिप्स आपको दिखाई देगा, या फिर आप देख सकते हो कि थोड़ा बहुत, अ, जो है वो एक्लिप्स आप लोग को नजर आ सकता है, बट मेनली तो पार्शियल सोलर एक्लिप्स ही आप लोग को ये नुमरा वाले रीजन पर देखने को मिलेगा। बट उमरा वाले रीजन पर टोटल सोलर एक्लिप्स या फिर आप लोग को एनुलर सोलर एक्लिप्स जो है वो नजर आएगा, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसकी एक जानकारी आप लोग को रखनी है। और नासा के अकॉर्डिंग जो लोग बिल्कुल नीचे उमरा पे खड़े रहते हैं तो उनको टोटल एक्लिप्स दिखाई देता है। वही सेम चीज मैंने आप लोग को बताई, बताई। और नुमरा में जो लोग रहते हैं उनको जिस रीजन पर नुमरा होता है उस रीजन पर जो है वो लोगों को पार्शियल सोलर एक्लिप्स देखने को मिलता है। वो सेम चीज जो मैंने भी आपको पूरी एक्सप्लेन करी डिटेल में। कंसेप्ट पूरे क्लियर है यहाँ तक? ये कंसेप्ट क्लियर होना आप लोग के लिए काफी ज्यादा जरूरी था। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, दो क्वेश्चन पूछूँगा। एक तो 21 जून को अभी ये सोलर एक्लिप्स हुआ है, तो आप बताइए 21 जून को सूर्य की पोजीशन कहाँ पर होती है? Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn या इक्वेटर? जल्दी से बताओ नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर। दूसरी बात, एक तो हमने रिंग ऑफ फायर देखा, रिंग ऑफ फायर कहाँ पर होता है? तो रिंग ऑफ फायर जो होता है ये एनुलर सोलर एक्लिप्स में हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। एक तो ये ग्रहण के समय पे रिंग ऑफ फायर हम लोग को नजर आता है, बट आप बताइए धरती में रिंग ऑफ फायर कहाँ पर है? रिंग ऑफ फायर की लोकेशन धरती के अंदर कहाँ पर है, किस एरिया पर है? तो ये ऑलरेडी पहले भी मैं आप लोग को समझा चुका हूँ डिटेल में, ठीक है, धरती पर जो रिंग ऑफ फायर है उसके बारे में। बाकी रिंग ऑफ फायर जो होता है ये ग्रहण पर भी हम लोग को देखने को मिलता है। दो रिंग ऑफ फायर हैं, एक ग्रहण वाला एक धरती वाला। तो धरती वाला कौन सा है, इसका भी आंसर आप नीचे मुझे लिखकर बताएँगे। तो ये है अभी के दो क्वेश्चन आप लोग के लिए। अब एमरी आइस शेल्फ की अगर हम लोग बात करें तो इसकी लोकेशन आपसे पूछी जा सकती है। हालाँकि ये वाला टॉपिक मैं पहले भी आप लोगों को कवर करा चुका हूँ, रिपीटेड टॉपिक है। तो ये देखो एमरी आइस शेल्फ हम लोग को एंटार्क्टिका में देखने को मिलती है। आपसे लोकेशन पूछी जाएगी एंटार्क्टिका में है ये, ठीक है, याद रखिएगा एंटार्क्टिका के अंदर एमरी जो है वो आइस शेल्फ हम लोग को देखने को मिलता है। ये देखो आप, ये एंटार्क्टिका नीचे वाला एरिया जो पूरा होता है साउथ पोल पे, तो ये एमरी आइस शेल्फ यहाँ पर है। तो इसके ईस्ट की तरफ जो है वो एंटार्क्टिका के एमरी आइस शेल्फ हम लोग को देखने को मिलता है। इसके अलावा दो तीन लोकेशन और आप इसकी याद रख सकते हो, जैसे कि वेडल सी कहाँ पर है, अमुंड अमुंडसेन सी कहाँ पर है, ठीक है, रॉस सी कहाँ पर है। तो ये ये ऐसी कुछ चीजें होती हैं जो कि मैप वगैरह में पूछ ली जाती हैं, क्योंकि ये वाला जो ये एमरी आइस शेल्फ अभी news में चल रहा है तो उससे रिलेटेड इस अंटार्कटिका के मैप जो है वो आप अच्छे से देख लीजिएगा एक बार, अच्छे से आपको देखना है। और ये one of the largest glacier drainage basin है, सबसे बड़ा वन ऑफ द लार्जेस्ट ये ग्लेशियर ड्रेनेज बेसिन हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। और ये पिघल रहा है काफी तेजी से, तो उसको लेकर ऑब्जर्वेशन अभी हुई है। और ये पिघल रहा है मतलब एक्सपेंड हो रहा है, ये बढ़ता जा रहा है, क्योंकि ग्लेशियर जब पिघलेगा तभी तो वो एक्सपेंड होगा, बढ़ेगा, ठीक है। तो ये पिघल रहा है, तो ये इसका एक रिपोर्ट अभी सामने आया था। National Centre for Polar and Ocean Research ने प्रेडिक्शन लगाया है कि 2016 पे जो इसकी पोजीशन थी, इसकी ये जिस समय 2016 पे था तो उससे ये धीरे धीरे करके एक्सपेंड होता जा रहा है। और जो सैटेलाइट्स वगैरह जो है उन्होंने 16 साल के लंबे अपने ऑब्जर्वेशन के तहत जो है ये पूरे आंकड़े प्रेडिक्शन वगैरह जो है वो बताए हुए हैं। तो कहा जा रहा है कि 2021 तक जो है ये 24% इंक्रीज हो जाएगा, फिर अनदर 24% ये 2026 तक जो है वो इंक्रीज हो जाएगा 2016 की पोजीशन से अगर कंपेयर करें तो उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। बट आप लोग को इतना ये वाली चीज नहीं आएगी, बट फिर भी एक आइडिया होना चाहिए कि ये एक्सपेंड हो रहा है धीरे धीरे करके, क्योंकि ऑब्वियसली बात है टेम्परेचर लेवल जो है वो इंक्रीज होता जा रहा है और ये ग्लेशियर्स वगैरह जो है वो मेल्ट हो रहे हैं, राइट। तो आर आमरी आइस शेल्फ जो है वो उसकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि लोकेशन वाइज डायरेक्टली चीजें अक्सर एग्जामिनेशन में पूछ ली जाती हैं।
अब बात करेंगे किलाड़ी एक्सकेवेशन साइट के बारे में। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा किलाड़ी कहाँ पर है, तो याद रखिएगा तमिलनाडु के अंदर है। और कल भी हम लोगों ने एक एक्सकेवेशन के बारे में बात करी थी कि तमिलनाडु के अंदर अभी जो है वो, जो ये आर्कियोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है तमिलनाडु का, तो वो वेरियस एक्सकेवेशन कर रहा है, वेरियस खुदाई वगैरह कर रहा है। तो उसमें अभी किलाड़ी पर भी खुदाई करी है और ये संगम पीरियड का सेटलमेंट यहाँ पर पाया गया है। संगम एरा से ये किलाड़ी की वस्तुएं वगैरह जो है वो कुछ निकली हैं। और ये जो सेटलमेंट है गाइस, ये वायगई नदी के पास हम लोग को देखने को मिला था, वायगई नदी। तो आपसे ये वाला क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि वायगई नदी कहाँ पर है, तो याद रखिएगा ये तमिलनाडु के अंदर है। और यहाँ पर कुछ बच्चों की खोपड़ी वगैरह भी जो है वो मिली है, बच्चों के कंकाल वगैरह भी जो है वो मिले हैं। और यहाँ पर पत, पता लगा है कि इस एरिया पर जब खोजबीन की गई तो पता लगा कि यहाँ के जो लोग थे वो लिटरेट थे, साक्षर समाज यहाँ का हम लोग को देखने को मिला था, क्योंकि इनको लिखना विखना आता था, क्योंकि यहाँ पर तमिल ब्राह्मी लेटर्स भी पाए गए थे, जो कि जो पॉट्स वगैरह जो होते हैं, जो ये बर्तन वगैरह जो होते हैं, पॉट्स वगैरह की अगर हम लोग बात करें तो उसके अंदर जो है वो इंस्क्राइब थे, यानी कि गड़े हुए थे, यानी कि लिखे हुए थे। इस प्रकार से आप फोटो में देख सकते हो, ये इस प्रकार की कुछ चीजें लिटरेसी वगैरह जो है वो हम लोग को यहाँ पर देखने को मिली थी तमिलनाडु के अंदर, यानी कि लोगों ने कुछ लिखा हुआ था बर्तनों वगैरह में, पॉट वगैरह में, ठीक है। और ये कहा जाता है कि छठी सेंचुरी के अंदर ये लोग जो थे उनको लिखना वगैरह आता था, लिटरेसी लेवल था उनके अंदर, ठीक है। एग्रेरियन सोसाइटी थी ये, यानी कि एग्रीकल्चर वाली सोसाइटी थी, ये भी पाया गया। और यहाँ पर ये कैटल्स वगैरह जो हैं, ये गाय वगैरह, बफेलो वगैरह या फिर शीप वगैरह, गोट वगैरह, तो उनको उनकी रियरिंग वगैरह करते थे, उनका पालन वगैरह करते थे ये लोग। तो उस, उसके ये चीज़ जो हमें पाई गई वो कुछ स्केलेटन्स वगैरह मिले हैं, काऊ के, ऑक्स के, बफेलो, शीप, गोट, नील गाय, black buck, wild boar, peacock, तो इन सब के स्केलेटल्स वगैरह जो है वो पाए गए हैं, आ, मतलब वो हड्डियां वगैरह, ठीक है। और इनका जो मतलब स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था वो भी काफ़ी हाई था, क्योंकि यहाँ पर लंबी लंबी दीवारें, ऊंची ऊंची दीवारें पाई गई, साथ ही साथ रूफ्स पे टाइल्स वगैरह भी हम लोग को देखने को मिली थी। तो ऐसी कुछ चीज़ों ने ये बताया कि यहाँ के जो लोग थे उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी काफ़ी ऊंचा था, काफ़ी हाई था, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी आप लोग को थोड़ी सी इन जनरल पता होनी चाहिए। और भी क्या क्या आइटम्स पाए गए, तो इसमें से एक इंपॉर्टेंट आइटम जो था वो ये है, ये पूछ लिया जा सकता है कि अभी रिसेंटली टेराकोटा चेस के पीसेस जो है वो कहाँ पर पाए गए, तो आपको पता होना चाहिए कि ये किलाड़ी में हम लोग को देखने को मिले, क्योंकि ये ये वाली थोड़ी सी जो चीज़ है वो यूनिक है और इस प्रकार की यूनिक चीज़ अक्सर civil services में पूछी जाती हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ पाई गई, ब्रिक्स के यानी कि ईंटों के स्ट्रक्चर वगैरह पाए गए, कुछ खिलौने वगैरह पाए गए, राइट, रूफ्स में टाइल्स वगैरह हम लोग को देखने को मिला, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैंने भी आपको प्रीवियस स्लाइड में कवर कराया। इसके अलावा गोल्ड के ऑर्नामेंट्स वगैरह पाए गए, कॉपर ऑब्जेक्ट्स वगैरह पाए गए, तो काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पर देखने को मिली। बट दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है जिस पे आप लोग को एक्जैक्टली फोकस करना है। ग्राफ्टी मार्क्स भी यहाँ पर नजर आए, इस प्रकार के ग्राफ्टी मार्क्स सिंबल्स वगैरह कुछ हम लोग को देखने को मिले, ठीक है, मतलब घड़े वगैरह पे, पॉट्स वगैरह जो होते हैं उस पर। तो ये चीज़ थी कुछ जो कि हम लोग को news में देखने को मिली थी, जिसका एक जनरल आइडिया आप लोग को होना चाहिए, राइट।
अब पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper two. So देखिए गाइस, आप लोग अभी ऑलरेडी जानते हैं कि इंडिया और चाइना के बीच में इश्यूज वगैरह काफी ज्यादा चल रहे हैं। तो अभी चाइना की एक स्ट्रेटजी आप देखो, आप चाहो तो आपने जहां पर नोट डाउन करके रखा हुआ है इंडिया और चाइना के बीच के जो अभी इश्यूज चल रहे हैं, अपने नोट जहां पर बनाए होंगे, तो यहाँ पर एक अपडेट करिएगा कि चाइना क्या कर रहा है, बांग्लादेश को अपने सपोर्ट में लाने के लिए उस, उसने कुछ स्ट्रेटजी बनाई है। कैसी स्ट्रेटजी है? तो अभी उसने बांग्लादेश को बोला है कि यार कोरोना वायरस के चलते तुम्हारी ऑलरेडी काफी ज्यादा हालत खराब है, तो तुम एक काम करो, हमारी कंट्री को जितने भी प्रोडक्ट तुम एक्सपोर्ट करते हो तो उसमें फिशरीज और लेदर के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसका 97% जो एक्सपोर्ट्स है उसमें हम आपको टैरिफ एग्जेम्पशन देंगे। अब ये टैरिफ एग्जेम्पशन है क्या? तो आप जानते हो गाइस, एक कंट्री जब दूसरी कंट्री में माल भेजती है तो जिस कंट्री में माल इंपोर्ट होता है तो वो कंट्री क्या होती है, कुछ उसके ऊपर ड्यूटीज लगा देती है, टैरिफ टैक्सेस वगैरह लगा देती है, जिसको इंपोर्ट ड्यूटीज हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर वही वाली बात हो रही है। ये क्या हो रहा है कि चाइना बोल रहा है कि आपकी कंट्री की तरफ से बांग्लादेश की तरफ, अ, कंट्री, बांग्लादेश से जो भी प्रोडक्ट्स आएंगे फिशरीज और लेदर के, तो उस, उसमें टोटल 97 प्रोडक्ट्स के ऊपर इसने टैक्स एग्जेम्पशन कर दिया है, टैरिफ एग्जेम्पशन कर दिया है, जिससे कि बिना किसी टैरिफ के ये प्रोडक्ट एंटर हो जाएंगे। अब ऐसा इसने क्यों किया? तो ऑब्वियसली बात है गाइस, इसको चाहिए इंटरनेशनल फोरम में इंडिया की नेबरिंग कंट्री का सपोर्ट, राइट। तो अब क्या होगा कि बांग्लादेश को इतना ह्यूज सपोर्ट देगा चाइना, तो ऑब्वियसली बात है कि बांग्लादेश जो है, अ, वो चाइना को सपोर्ट करेगा ही करेगा, फर्स्ट पॉइंट, क्योंकि दोनों के बीच में रिलेशनशिप इंक्रीज हो रहा है। सेकंड पॉइंट क्या होता है, बांग्लादेश देखो आप यहाँ पर दूसरा एक पहलू भी देखो इसका, बांग्लादेश क्या कर रहा है, 15 बिलियन यूएस डॉलर का, अ, चाइनीज प्रोडक्ट जो है वो इंपोर्ट कराता है। अब, अब हम लोग क्या देख रहे हैं, अभी एट प्रेजेंट चाइना को पता लग गया कि इंडिया आत्मनिर्भर भारत बन रहा है, राइट। इंडिया जो है वो अपनी अब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स पर ज्यादा टारगेट कर रहा है, ज्यादा फोकस कर रहा है, अपनी पॉलिसीज वगैरह चेंज कर रहा है, राइट। तो इसमें क्या हो सकता है, चाइना को पता है कि आने वाले समय में चाइनीज प्रोडक्ट जो है वो इंडिया में, अ, जो है वो, अ, उतनी, अ, ज्यादा क्वांटिटी में जो है वो इंपोर्ट नहीं होंगे जितना अभी हुआ करते थे, राइट। क्योंकि हम धीरे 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 अपने इंपोर्ट्स को जो है वो डिक्रीज कर रहे हैं, एकदम से डिक्रीज नहीं हो पाएगा, उसके बारे में पहले मैं आप लोग को बता ही चुका हूँ, कल के टॉपिक में हम लोग ने डिस्कस किया हुआ था। तो क्या कर रहे हैं हम लोग, धीरे धीरे करके अपने आप को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए वेरियस स्ट्रेटजीज पॉलिसीज जो है वो अब हम लोग लेकर आने वाले हैं। अब चाइना को एक हिंट मिल चुका है कि इंडिया अपना मार्केट तैयार कर रहा है। अब ऑब्वियस बात है, इंडिया मार्केट तैयार करेगा तो इंडिया एक्सपोर्ट करने के लिए ही मार्केट तैयार कर रहा है, हमारी कंट्री के डोमेस्टिक जो नीड्स है उसको फुलफिल करेंगे ही करेंगे, प्लस एक्सपोर्ट्स भी करेंगे। और यहां पर जो समझने वाली बात है ये कि इंडिया की नेबरिंग कंट्री बांग्लादेश है। अब इंडिया क्या करेगी, बांग्लादेश को भी एक्सपोर्ट करेगी अपने प्रोडक्ट्स वगैरह को। तो अब जो प्रोडक्ट्स बांग्लादेश इंपोर्ट करती थी चाइना से, तो आने वाले समय पे ऑब्वियस सी बात है कि चाइनीज प्रोडक्ट्स जो है उसका ऑल्टरनेटिव मिल जाएगा बांग्लादेश को चाइनीज प्रोडक्ट का। तो वो हो सकता है कि इंडिया से भी प्रोडक्ट्स वगैरह जो है वो परचेज करना शुरू कर दे, जिससे कि जो शेयर जो पहले जाते थे, अ, बांग्लादेश के अंदर चाइनीज प्रोडक्ट के, उस शेयर में कटौती होगी। तो कहीं ना कहीं इस चीज को भी देखते हुए चाइना ने ये स्ट्रेटजी लगाई है कि इंडिया की एटलीस्ट नेबरिंग कंट्रीज जो हैं उनको अपने फेवर में लाया जाए, अपने सपोर्ट में लाया जाए, जिससे कि, अ, मतलब चाइना के मार्केट को कोई इंपैक्ट ना पड़े। क्योंकि ऑब्वियसली बात है चाइना अपने मार्केट के लिए ही जाना जाता है, क्योंकि एक्सपोर्ट करता है बहुत सारी चीजें। अब इंडिया वैसे ही मार्केट आगे चल के ना बना ले तो उसके लिए ये अभी से जो है वो स्ट्रेटजी, अ, क-, कंडक्ट कर रहा है, और इसको पता है कि इंडिया आगे चल के बनाएगी, क्योंकि इंडिया की स्ट्रेटजी जो है वो लीक हम लोग को देखने को मिल रही जा रही है।
अब देखो गाइस, ये सब चीजें जो news होती है वो सभी के लिए अवेलेबल है, ओपन, ओपनली हम लोग को देखने को मिलती है। तो ऑब्वियसली बात है चाइनीज जो डिप्लोमेट्स वगैरह जो होते हैं उन लोग का भी काम यही होता है कि कौन सी कंट्री किस प्रकार की पॉलिसी बना रही है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि चाइना के अंदर कैसी पॉलिसीज है, किस किस के चलते चाइना की गुड्स जो है, प्रोडक्ट्स जो है वो, अ, उसके प्राइसेस इतने चीप हैं, राइट, क्या वजह है उसके पीछे। तो वो वजह हम लोगों ने कल के लेक्चर में डिस्कस करी थी। तो वैसे ही उनके डिप्लोमेट्स भी जानते हैं, राइट, कि इंडिया की क्या-क्या पॉलिसीज अभी तैयार होकर आ रही हैं। तो इसको लगने लगा कि आगे चल के इंडिया का मार्केट जब एक्सपेंड होगा तो उस भी चाइनीज का जो शेयर है वो डिक्रीज ना हो दूसरी कंट्रीज के लिए, तो इसलिए वो दूसरी कंट्री को भी अपने फेवर में रख रही है। तो आपने जहां पर भी ये इंडिया चाइना का इशू लिखा है वहां पर ये वाला पॉइंट अपडेट कर लीजिए, ठीक है, अब अपने नोट्स के अंदर। अब हम लोग थोड़ी बात करेंगे एफ ए टी एफ के बारे में, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में। हालांकि इस टॉपिक को मैं पहले भी काफी डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूं, बट अगेन ये टॉपिक news में आया हुआ है। news में जो आया है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना खास नहीं है। जैसे कि अभी ई ए जी की अभी मीटिंग हुई थी, indian ऑफिशियल्स ने ई ए जी की वर्चुअल मीटिंग को अटेम्प्ट, अटेंड किया था, तो इसके लिए ये टॉपिक news में आया था। और ई ए जी जो है वो एफ ए टी एफ के अंडर हम लोग को देखने को मिलती है। अब देखो इसको ई ए जी को थोड़ी देर से डिस्कस करेंगे इन शॉर्ट में। बाकी एफ ए टी एफ जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में दो तीन चीजें आप जान लो। जैसे कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है ये, इसको 1989 में इसका फाउंडेशन हुआ था। ये एक ग्रुप ऑफ सेवन नेशन का इनिशिएटिव है और इसका टारगेट है मनी लॉन्ड्रिंग को खत्म करना। मनी लॉन्ड्रिंग को, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है गाइस, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जब पैसा जाता है, और ये पैसा कौन सा होता है, ब्लैक मनी होता है, और इस पैसे का जो उपयोग होता है वो किस पर्पस के लिए होता है, टेररिज्म फाइनेंसिंग के पर्पस के लिए और भी सारी इलीगल एक्टिविटीज के पर्पस के लिए। तो ये जो पैसा होता है ब्लैक मनी का जो मूवमेंट होता है इसको हम लोग मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। ये मूवमेंट कैसे होता है, हवाला के थ्रू होता है, आप लोग को पता होगा। और भी काफी सारे इसके वजह होती हैं, जैसे कि काफी सारी ऐसी कंट्रीज जो होती हैं गाइस वो टैक्स हेवन्स वगैरह प्रोवाइड कराती हैं, राइट, जैसे कि बहुत सारी क-, अ, कंट्रीज हैं, बट ये क्या करती हैं, उस पैसे का जो उपयोग होता है ये बेसिकली बिना, अ, जो है वो, अ, मतलब लीगल पर्पस के लिए नहीं होता, ये टोटली इलीगल पर्पस के लिए होता है। तो ऐसी एक्टिविटीज के ऊपर जो है वो निगरानी रखने का काम होता है एफ ए टी एफ का, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का। और जैसे ही इनको पता लगता है कि किसी कंट्री के अंदर इस प्रकार का मूवमेंट होता हो रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो काफी ज्यादा एक कंट्री के अंदर देखने को मिल रही है, राइट, फ्लो ऑफ मनी इस प्रकार से हो रही है जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, प्रॉपर लीगल रिकॉर्ड, राइट, तो उस कंट्री को जो है ये मॉनिटर करते हुए उस कंट्री के ऊपर वेरियस, उसको पहले तो जो है वो उस कंट्री को वार्निंग वगैरह दी जाती है। ये इसकी दो लिस्ट है एग्जैक्टली हम लोग को देखने को मिलती है, एक इसकी जो लिस्ट है वो ग्रे लिस्ट है और दूसरी इसकी लिस्ट है ब्लैक लिस्ट। बट एक और इसमें लिस्ट आती है जो कि यहाँ पर नोट्स में अवेलेबल नहीं है, बट हालांकि पहले जब मैंने आपको एफ ए टी एफ पढ़ाया था तब मैंने मेंशन भी किया था, आप चाहो तो कहीं पे लिख लो। एक है डार्क ग्रे लिस्ट जो कि इन दोनों के बीच में आती है। अब जो ग्रे लिस्ट होती है गाइस, ये वार्निंग के तौर पर एफ ए टी एफ जो है क्या करती है, अगर एफ ए टी एफ को लगता है कि यार कोई कंट्री इस प्रकार की मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है तो वो उस कंट्री का नाम जो है वो अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर देती है और उस कंट्री को एक तरह से वार्निंग देती है कि भाई देखो अपनी जितनी भी मनी लॉन्ड्रिंग की एक्टिविटीज है वो बंद कर लो, अगर नहीं करोगे तो आपको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। और एक बार अगर कोई कंट्री ब्लैक लिस्ट में गई तो उसकी हालत जो है वो बुरी तरह से खराब हो जाती है, उसको ना इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है वो सपोर्ट करती है, ना वर्ल्ड bank सपोर्ट करती है, ना एशियन डेवलपमेंट bank या फिर इसी प्रकार के जो इंटरनेशनल जो सपोर्ट जो होता है वो उसको नहीं मिल पाता, तो उसको कहीं से लोन नहीं मिल पाते और इकोनॉमिक सैंक्शंस तक लगा दिए लगा दिए जाते हैं उस कंट्री के ऊपर और इवन काफी सारी कंट्रीज उसको बॉयकॉट कर देती है, इंटरनेशनल बॉयकॉट हो जाता है उस कंट्री के अंदर और इवन एमएनसीज वगैरह जो होती है, मल्टीनेशनल कंपनीज वगैरह जो होती है वो उस कंट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करती। तो बड़ी प्रॉब्लम आती है कंट्री को अगर कोई कंट्री ब्लैक लिस्ट में शामिल हो जाती है एफएटीएफ के। अब देखो आप बोलोगे कि सर एफएटीएफ में शामिल होने से इतना बड़ा इंप्लीकेशन कैसे बढ़ता है, क्यों दूसरी जो जैसे कि मान के चलो एक प्राइवेट कंपनी होती है एमएनसी मल्टीनेशनल कंपनी, एक प्राइवेट, आपने एक कंपनी खोली और आप जो है वो आप चाहो किसी भी कंट्री के अंदर जो है वो आप अपना अपने स्टोर्स वगैरह जो है वो लगा सकते हो, ओपन करवा सकते हो, है ना। ऐसा आप लोग जानते हो कि जैसे आपकी कोई बड़ी कंपनी है एमएनसी, कपड़े की कंपनी है, तो आप इंडिया पाकिस्तान कहीं पर भी जो है वो, जैसे इंडिया की आपकी कंपनी आप पाकिस्तान में भी कहीं पर भी आप जाकर अपने स्टोर्स वगैरह खुलवा सकते हो, एमएनसी आपकी अगर है तो, है ना। तो ऐसा पॉसिबल है, बट काफी सारी कंपनीज बॉयकॉट कर देती है। क्यों कर देती हैं? क्योंकि गाइस देखो आप पचेड़े में नहीं पड़ना चाहोगे अगर कोई दूसरी कंट्री जो है वो अगर मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, तो अगर कोई भी पैसा किसी दूसरी कंट्री से किसी भी तरीके से अगर उस कंट्री के अंदर आता है, इन्वेस्टमेंट आता है, तब एफएटीएफ की पूरी निगरानी जो होगी वो इस ट्रांजेक्शन पे होगी और उसके वजह से आपकी कंपनीज में काफी सारे ऑफिशियल्स आएंगे। जैसे ये बिल्कुल सिंपल सी बात है कि अगर आप, आप जो है आपकी एक कंपनी है, अच्छा खासा आपका काम चल रहा है, बट आपने देखा कि आपके ट्रांजेक्शन जिस कंपनी के साथ है, ये कंपनी जो है वो इलीगल कामों में इन्वॉल्व है, तो आप क्या करते हो, उस कंपनी के साथ अपने ट्रांजेक्शन्स वगैरह, अपनी डील्स वगैरह बंद कर देते हो। क्यों कर देते हो? क्योंकि आप नहीं चाहोगे कि कल को इस चीज के चलते पुलिस जो है वो आपके ऑफिस में आए और आपका टाइम वेस्ट करे, राइट, या फिर आपसे पूछताछ करे, आप भी जो है वो फंसो इन सब एक्टिविटीज के अंदर, यानी कि पुलिस की कार्रवाई वगैरह में और इन सब चीजों में आपको बार बार जो है वो बयान देना पड़े। तो कोई कंपनी वाला नहीं चाहता, क्योंकि उसके लिए कोई किसी भी कंपनी के लिए उसका टाइम जो होता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, और ये नहीं चाहती कि किसी ऐसी कंपनी के साथ डील करे जो कि इलीगल ट्रांजेक्शन में इन्वॉल्व है, भले ही आप उसके साथ लीगल चीज कर रहे हो, बट वो अगर किसी इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होगी तो आप उसके साथ अपने रिलेशनशिप मेंटेन नहीं करोगे, राइट, क्योंकि ऑब्वियसली बात है आप नहीं चाहोगे फंसना, राइट। ऑफिशियल्स वगैरह के आ, सवालों के आ, सवाल जो करने आते हैं, इन्वेस्टिगेशन जो करने आते हैं, तो उसका आप हिस्सा नहीं बनोगे, आप जो है वो वहां से दूर हटोगे। तो वैसे ही सेम होता है कि अगर कोई कंट्री जो है वो इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह जैसी स्थिति एक कंट्री के अंदर होती है और उसको एफएटीएफ जो है वो अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर देती है या इवन ब्लैक लिस्ट में शामिल कर देती है, तो जितनी भी एमएनसीज वगैरह होती हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह जो होते हैं, वो उस कंट्री के साथ जो है वो दूरी बना लेते हैं, राइट। और इवन जो है ऐसी कंट्रीज को सबक सिखाने के लिए भी जितने भी जैसे कि वर्ल्ड bank होता है, आईएमएफ होता है, तो ये भी जो है वो इसको लोन वगैरह ऑफर नहीं करती, इनको सपोर्ट वगैरह ऑफर नहीं करती, जिससे कि ये जो कंट्री है ये इस प्रकार की एक्टिविटीज ना करे, मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह ना करे, क्योंकि we know about it कि ये सब जो ब्लैक मनी जो होता है, ये काला जो पैसा होता है, ये टेररिस्ट फाइनेंसिंग के चलते इन्वॉल्व होता है, जिसमें टेररिस्ट जो है वो वेपन्स वगैरह खरीदते हैं और वेरियस एक्टिविटीज करते हैं, तो वो जो होता है वो ह्यूमैनिटी के लिए काफी खतरनाक साबित होता है। तो इसीलिए ये इसको इंटरनेशनली बॉयकॉट कर दिया जाता है ऐसी कंट्री को। समझ में आ रहा है कि कितना डेंजरस हो सकता है एक कंट्री के लिए एफएटीएफ में आना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कंसेप्ट आप लोग के लिए समझना, ये जरूरी भी है, मेंस वगैरह में भी काफी हेल्प करते हैं।
इसके अलावा एक और चीज जान लो कि जो ब्लैक लिस्ट है गाइस उसको कॉल फॉर एक्शन कहा जाता है, ठीक है। और एग्जाम्पल के तौर पर ग्रे लिस्ट के अंदर अभी पाकिस्तान आप मेंशन कर सकते हो, ब्लैक लिस्ट के अंदर नॉर्थ कोरिया वगैरह आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। और इसको कॉल फॉर एक्शन कहते हैं। तो ये कॉल फॉर एक्शन अगर आप शब्द यूज करोगे अपने मेंस वगैरह में, या फिर अगर प्रीलिम्स में आ जाता है कि कॉल फॉर एक्शन क्या है और अगर ऑप्शन में ब्लैक लिस्ट है तो आप उस ब्लैक लिस्ट को जो है वो मार्क करेंगे। एफएटीएफ की ये ब्लैक लिस्ट हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अलावा बात करें एफएटीएफ के सेक्रेटेरिएट के, तो देखो OECD organisation of economic cooperation development जो है गाइस, तो वहां उसका जो ये है हेडक्वार्टर ये पेरिस के अंदर है और वहीं पर ही जो है वो एफएटीएफ का सेक्रेटरी सेक्रेटेरिएट भी हम लोग को देखने को मिलता है। और इसकी मीटिंग जो होती है वो एक साल में जो है वो तीन बार हम लोग को देखने को मिलती है। और 2019 के अंदर एफएटीएफ के सैंतीस मेंबर है और इंडिया भी एफएटीएफ की मेंबर है। 2006 में इंडिया को ऑब्जर्वर स्टेटस मिला था एफएटीएफ का, फिर 2010 में हम लोग इसकी थर्टी फोर्थ कंट्री जो है वो मेंबर कंट्री जो है वो इसकी बन गए एफएटीएफ की, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए। इसके अलावा ईएजी की बात करें, ये ईएजी क्या है जिसकी मीटिंग थी, तो देखो ईएजी का फुल फॉर्म है Eurasian group on combating money laundering and financing of terrorism. तो ये भी जो है वो एफएटीएफ के अंडर हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये एक रीजनल बॉडी है जिसके नौ मेंबर्स हैं, इंडिया भी इसकी मेंबर है, India, Russia, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan और बेलारूस। तो ये जो है वो नौ कंट्री है जो कि इसकी मेंबर है और ये जो है वो एफएटीएफ के अंडर आती है, एफएटीएफ के एसोसिएट जो है ये हम लोग को देखने को मिलती है ईएजी। तो इतना डिटेल में आप लोग को ईएजी में नहीं आना है, बट अभी आपके लिए एक टास्क है, आपके दीवार में जो वर्ल्ड मैप है उस वर्ल्ड मैप में ये पूरी कंट्रीज की लोकेशन जो है वो देखो आप, थोड़ा सा दो मिनट जाके खड़े हो और इस पूरी कंट्री की लोकेशन देखो, फिर इस वीडियो पे आके कंटिन्यू करना, क्योंकि जो काम होता है वो तुरंत कर लेना चाहिए इस प्रकार का। गाइस एक पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी इंडिया चाइना रिलेशनशिप को लेकर कि डोकलाम जो हुआ था, डोकलाम का जो इशू आपको पता है 2017 के अंदर हुआ था, जो अभी सेम जो हम लोग को लद्दाख के एरिया में जो इशू देखने को मिल रहा है वो बिल्कुल सेम एज इट इज जो था वो डोकलाम में भी हुआ था कुछ समय पहले, राइट, 2017 में। तो उसके बाद इंडिया और चाइना के क्या रिलेशन है, सीनो इंडिया रिलेशन कैसे हैं, तो उसको लेकर एक कमेटी बनाई गई थी, तो उसने अभी अपनी रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत करी है। अब देखो रिपोर्ट में उतना डिटेल में चीजें यहाँ पर नहीं बताई गई है न्यूज में, बट आगे चल के किसी एडिटोरियल में बताई जाएगी तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। बाकी इस कमेटी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में आपको थोड़ी देर से बताऊंगा। जो मेन जो एग्जामिनेशन में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसके बारे में पहले डिस्कशन कर लेते हैं कि पार्लियामेंट्री कमिटीज, आपसे पार्लियामेंट्री कमेटी के बारे में चीजें पूछी जा सकती है। तो देखो गाइस पार्लियामेंट्री कमिटीज जो होती है गाइस, तो ये दोनों ही हाउसेज में हम लोग को देखने को मिल सकती है। अगर क्वेश्चन आता है पार्लियामेंट्री कमेटी क्या सिर्फ lok sabha या rajya sabha या फिर दोनों में या फिर किसी में नहीं बनाई जा सकती, तो आप दोनों को मार्क करेंगे कि एक पार्लियामेंट्री कमेटी जो होती है वो दोनों में ही हम लोग को देखने को मिल सकती है और दोनों ही कमेटी के जो स्ट्रक्चर जो होते हैं वो बिल्कुल सिमिलर होते हैं, कुछ को बस छोड़कर। और इनके जो appointment, term of office, functions, procedure जो होते हैं इस पार्लियामेंट्री कमिटीज के, ये बिल्कुल जो होते हैं मोर और लेस सिमिलर ही हम लोग को देखने को मिलते हैं। और इसके बारे में आर्टिकल 118 क्लॉज 1 जो है indian कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें मेंशन्ड है। तो याद रखना आर्टिकल 118 जो है indian कॉन्स्टिट्यूशन का ये पार्लियामेंट्री कमिटी से रिलेटेड है, ये चीज आप याद रखिएगा थोड़ी सी। इसके अलावा गाइस पार्लियामेंट्री कमिटीज दो प्रकार की होती हैं, एक स्टैंडिंग कमेटी, एक एडहॉक कमेटी। इन दोनों में सिर्फ सिंपल सा बेसिक एक डिफरेंस आप समझ लो, स्टैंडिंग कमेटी यानी कि परमानेंट कमेटी, ये रेगुलरली जो है वो अपॉइंट की जाती है, ये रेगुलर हम लोग को देखने को मिलती है, परमानेंट देखने को मिलती है। और एडहॉक कमेटी जो होती है ये टेम्पररी नेचर की होती है, यानी कि जिस चीज की, जिस समय जिस चीज की आवश्यकता होती है, जैसे कोई मुद्दा है, किसी मुद्दे को सॉर्ट आउट करना है, उसके लिए जो कमेटी का गठन किया जाता है, तो ये जो कमेटी होती है एक मुद्दे को सॉर्ट आउट करने के लिए क्रिएट की जाती है, और जैसे ही वो मुद्दा फिनिश हो जाता है या फिर ये कमेटी अपनी जैसी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है और वो जो इशू जो है वो क्लैरिफाई हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसके बाद इस कमेटी को जो है वो नल एंड वॉइड कर दिया जाता है या फिर एग्जिट कर दिया जाता है, यानी कि बंद कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये चीज आप लोग को याद रखनी है। एडहॉक कमेटी ये टेम्पररी नेचर की होती है, स्टैंडिंग कमेटी परमानेंट नेचर की होती है, जो कि हमेशा हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है वो स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा की गई है, परमानेंट नेचर की एक्सटर्नल affairs की कमेटी हम लोग को देखने को मिली है। तो उसकी जो रिपोर्ट आई है शशि थरूर ने उसको हेड किया था, तो उसके बारे में हम लोग अभी चर्चा करेंगे। बट आपको एक चीज क्लियरिटी होगी नहीं कि एडहॉक कमेटी और स्टैंडिंग कमेटी में क्या बेसिक डिफरेंस है। सिंपल से याद रखना है, स्टैंडिंग कमेटी परमानेंट नेचर की होती है, हमेशा आपको नजर आएगी standing committee, but ad hoc committee जो होती है वो लैप्स हो जाती है जैसे ही उसका काम जो है होता है वो फिनिश हो जाता है। ठीक है, तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी पता होनी चाहिए। अब देखो गाइस, हाउस के अंदर जो होता है, जैसे कि lok sabha और हाउस, lok sabha और rajya sabha, तो दोनों हाउसेज में आप जानते हैं बिल्स का डिस्कशन होता है। बट कमेटी क्या करती है, कमेटी किसी मुद्दे को और डिटेल में डिस्कस करने के लिए तैयार की जाती है। कमेटी बेसिकली क्यों बनाई जाती है, जैसे कि कोई मुद्दा चल रहा है जिसका डिस्कशन ऑलरेडी लेजिस्लेचर के अंदर हो रहा है, बट उस, उस मुद्दे को और डिटेल में और स्पेसिफिक तरीके से उस मुद्दे की एनालिसिस करनी है, तो उसके लिए ये कमेटी तैयार की जाती है। और कमेटी के अंदर जो होते हैं गाइस, ये बहुत ही सीनियर, सीनियर मोस्ट ऑफिशियल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, एक्सपर्ट्स वगैरह हम लोग को देखने को मिलते हैं, क्योंकि इन डेप्थ एनालिसिस जो होती है वो उस कमेटी के द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है। और ये कमेटी अपनी रिपोर्ट्स कहां पर प्रस्तुत करती है, तो याद रखना दोनों ही हाउसेज में ये कमेटी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन सिंपल से अक्सर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं प्रीलिम्स वगैरह में। और देखो गाइस, अब जो जैसे ही इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी, उसके बाद जो हाउस जो होता है, जो लेजिस्लेचर जो होता है गाइस, तो वो कमिटी की रिपोर्ट को डिस्कस नहीं करता, ये चीज आपको क्लियर रखनी है। बट क्या होता है, डिस्कशन के दौरान उस कमेटी के कुछ रिकमेंडेशन जो होते हैं उसका यूज किया जा सकता है, बट पूरी की पूरी रिपोर्ट जो है उसका बेसिकली डिस्कशन जो होता है वो हाउस में नहीं होता है। हाउस के जो मेंबर्स हैं वो उस रिपोर्ट के रिकमेंडेशन के आधार पर अपनी बात जो है वो कर सकते हैं, बात सामने रख सकते हैं, बट पूरा का पूरा डिस्कशन उस रिपोर्ट का नहीं होगा। ठीक है, ये चीज आप अपनी क्लियरिटी रखो इसके बारे में। और जो ये कमेटी की जो मीटिंग्स होती है वो एक एज अ फोरम की तरह हम लोग को देखने को मिलती है, जहां पर मेंबर्स जो होते हैं वो एक्सपर्ट्स होते हैं, सीनियर मोस्ट ऑफिशियल्स वगैरह हम लोग को देखने को मिलते हैं कंसर्न मिनिस्ट्रीज के। ठीक है, तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर ऑफिशियल्स वगैरह मौजूद होते हैं, जैसे कि जब आप ias ऑफिसर बनोगे तो आप वेरियस कमिटीज का हिस्सा होगे, क्योंकि आप इतनी पढ़ाई कर रहे हो तो आप एक तरह के एक्सपर्ट हो, राइट, इस कमेटी के अंदर अपने रिकमेंडेशन देने के लिए आगे चल के। तो ये चीज थी। अब इसके बारे में एक जनरल आपको जानकारी होनी चाहिए, सिंपल सी बस इतनी पार्लियामेंट्री कमेटी से रिलेटेड। और जो अभी कमेटी ने रिपोर्ट शामिल करी है डोकलाम का, आपको पता होगा डोकलाम का जो इशू हुआ था 2017 में, तो उसके बाद इंडिया और चाइना के क्या रिलेशन है, तो उसको लेकर इसने अपनी रिपोर्ट रिलीज करी है। हालांकि उतनी चीजें नहीं बताई गई है, कुछ थोड़ी बहुत वार्निंग इंडिया को दी गई है, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो शशि थरूर जी जो थे गाइस, ये हेड थे standing committee on external affairs के, और यहाँ पर बॉर्डर पे जो अभी सिचुएशन चल रही है उसको ध्यान में रखते हुए ये रिपोर्ट में कुछ चीजें मेंशन की गई। इस रिपोर्ट के अंदर गाइस हम लोग को देखने को मिला था कि ये रिपोर्ट बाई पार्टीशन थी, यानी कि इसमें रूलिंग पार्टी के मेंबर्स भी थे और अपोजिशन पार्टी के मेंबर्स भी थे, और साथ ही साथ काफी कम ऐसी कमिटीज होती हैं जिसके अंदर डिफेंस और फॉरेन सेक्रेटरीज एक साथ हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो उनमें से एक जो थी ये कमेटी हम लोग को देखने को मिली थी। इसके अलावा बात करें गाइस तो चाइना ने जो जो एरियाज पर अपना जो है मतलब दबदबा बताया हुआ है कि वो एरिया जो है वो चाइना का है, यानी कि क्लेम किया हुआ है कि ये एरिया जो है इंडिया का चाइना का है, तो उसके बारे में भी यहाँ पर रिपोर्ट में मेंशन किया गया। और इस रिपोर्ट ने चेतावनी दी है सरकार को कि किसी भी प्रकार की छूट जो है वो चाइना को नहीं देनी है। जैसे कि सरकार क्या करती है गाइस कि अपने फॉरेन रिलेशन को ध्यान में रखते हुए कि यार हमारे रिलेशन इंडिया के चाइना के साथ खराब ना हो जाए, तो इसलिए हम लोग थोड़ी बहुत चीज़ें जो है वो रिलैक्स कर देते हैं, मॉनिटरिंग वगैरह जो है वो रिलैक्स कर, कर लेते हैं, विजिलेंस रिलैक्स कर लेते हैं। तो कहा गया ऐसी कोई रिलैक्सेशन नहीं देना है, ऐसी कोई छूट नहीं देना है, आप अपने विजिलेंस जो है, मॉनिटरिंग जो है वो बिल्कुल सही रखो और हर एक चीज जो है वो फैक्ट्स आपको, आपको अपने सामने रखने पड़ेंगे। यानी कि अगर चाइना के साथ आप जो है वो आ, किसी भी मुद्दे पे बात कर रहे हो, मुद्दे में डिस्कशन कर रहे हो, कोई भी मुद्दा चाइना के अगेंस्ट हो रहा है, तो उसमें आपको अपने फैक्ट्स एंड फिगर्स को स्ट्रॉन्ग करके चलना है, राइट। तो ये रिकमेंडेशन जो है वो थोड़े से इस कमेटी के आए हैं और बाकी और डिटेल रिपोर्ट इस कमेटी की अभी नहीं एट प्रेजेंट news में देखने को मिली, आगे चल के एडिटोरियल्स वगैरह में कुछ आता है तो मैं आप लोग को इसको कंटिन्यू करूंगा, इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। अभी के लिए सिर्फ ये पार्लियामेंट्री कमिटीज क्या होती है उसकी एक बेसिक जानकारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए थी। अब बात करेंगे office of the United States trade representatives के बारे में, यूएसटीआर के बारे में। इस टॉपिक को भी हालांकि पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं काफी डिटेल में आप लोगों को मैं। तो देखो गाइस, ये जो बॉडी है, देखो अक्सर दो तीन बार ये बॉडी news में आ चुकी है, तो ये हमारे एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा काम की है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो देखो गाइस क्या होता है कि यूनाइटेड जो स्टेट्स है उसके इंटरनेशनल ट्रेड जो है, यहाँ पे ट्रेड की बात याद रखनी है आपको कि यूनाइटेड स्टेट्स के जितने भी इंटरनेशनल ट्रेड है तो उसके, उसमें क्या कोई कमी आ रही है या फिर कोई इशू तो नहीं हो रहा है, तो उसके लिए ये बॉडी जो है वो बनाई गई है यूएसटीआर, ठीक है। ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है, यूनाइटेड स्टेट्स के ट्रेड जिस भी कंट्री के साथ होते हैं, तो अगर किसी कंट्री के साथ कोई ट्रेड में कोई इशू तो नहीं हो रहा है, तो उसको लेकर ये हम लोग को बॉडी यूनाइटेड स्टेट्स की देखने को मिलती है। और इस, इसके सेक्शन 301 के अंदर इस बॉडी को पावर दी गई है कि किसी भी कंट्री के ऊपर जो है वो सैंक्शन लगाने के लिए ये रिकमेंडेशन दे सकती है और इवन इन्वेस्टिगेशन कर सकती है किसी भी फॉरेन कंट्री के एक्शन को। यानी कि कोई कंट्री अगर जैसे इंडिया की बात करें, इंडिया ने अगर यूएसए के कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर ड्यूटीज बढ़ा दी है तो उसको लेकर भी जो है ये इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। और दूसरी बात, ये जो प्रेसिडेंट होते हैं यूनाइटेड स्टेट्स के, उनको रिकमेंडेशन दे सकती है कि सामने वाली कंट्री के ऊपर सैंक्शन वगैरह इंपोज कर दो या सामने वाली कंट्री के जो टैरिफ्स जो हैं उसको इंक्रीज कर दो सामने वाली कंट्री के लिए। तो ये ऐसी चीजें इस बॉडी के हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और अभी ये news में इसलिए आया है ये बॉडी का नाम क्योंकि इस बॉडी जो है वो, ये बॉडी जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है दस कंट्रीज की, जिसमें इंडिया भी शामिल है कि दस कंट्री हैं इंक्लूडिंग इंडिया ऑल्सो, जिसने यूनाइटेड स्टेट्स की कुछ चीजों के ऊपर टैरिफ जो है, टैक्सेस जो है वो बढ़ा दिए हैं, इंक्रीज कर दिए हैं। और इंडिया ने क्या किया था गाइस, तो इंडिया ने अभी हम लोग को देखने को मिला था, मैंने आपको पढ़ाया भी था गाफा के बारे में Google, Amazon, Facebook, Apple tax, GAFA tax, ठीक है, ये इसके बारे में हमने पढ़ा था। तो इंडिया ने क्या किया था, डिजिटल सर्विस टैक्स जो है वो इंपोज कर दिए थे। नेटफ्लिक्स, एयरबीएनबी, स्पॉटिफाई और ये इस प्रकार की गूगल, फेसबुक और ये सब जो कंपनीज वगैरह जो है आप जानते हैं, अमेजॉन, गूगल, फेसबुक जो है ये, ये यूएसए की कंपनीज है, एप्पल यूएसए की कंपनी है। तो इसके ऊपर जो है वो इंडिया ने टैक्सेस जो है वो इंपोज कर दिए थे, डिजिटल टैक्स। अब डिजिटल टैक्स क्या होते हैं, तो देखो गाइस ये सब जो कंपनीज होती है ये क्या करती है, इंडिया के अंदर अपनी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड कराती हैं, इंडिया के अंदर से जो है वो मतलब प्रॉफिट करती हैं काफी ज्यादा, बट इनके जो ये जो अपने जो टैक्सेस जो है ये अपनी अपनी कंट्री के अंदर यानी कि अपनी डोमेस्टिक कंट्री के अंदर पे करती हैं। तो आप जो है वो इंडिया के अंदर कमाई कर रहे हो बट आप टैक्सेस अपनी कंट्री के अंदर पे कर रहे हो, तो इससे तो indian गवर्नमेंट को कोई फायदा नहीं हो रहा, कोई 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 जो है वो प्रॉफिट नहीं हो रहा, राइट। तो आप indian गवर्नमेंट को टैक्सेस नहीं पे कर रहे, तो इस इसी को ध्यान में रखते हुए इन कंपनीज के ऊपर जो है वो डिजिटल सर्विस टैक्स जो है वो इंपोज किया है इंडिया ने, राइट। तो इसको लेकर पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और even organisation for economic cooperation and development OECD जो है गाइस, तो ये भी 130 से ज्यादा कंट्रीज के साथ जो है वो डिस्कशन कर रही है, नेगोशिएशन कर रही है कि एक इंटरनेशनल टैक्स सिस्टम जो है वो लाया जाए जो कि डिजिटल के ऊपर बेस्ड हम लोग को देखने को मिले। क्योंकि देखो कई बार कई सारी कंट्री क्या करती हैं, जैसे कि इंडिया की भी अगर हम लोग बात करें, जैसे कि फ्लिपकार्ट की बात कर लेते हैं, तो फ्लिपकार्ट में आप जानते हो गाइस कि इंडिया indian प्रोडक्ट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं और फ्लिपकार्ट कंपनी के जो मालिक हैं वो भी एक indian हम लोग को देखने को मिलते हैं। बट ये कंपनी ने अपने आप को सिंगापुर के अंदर रजिस्टर कराया हुआ है। क्यों कराया हुआ है? तो इसलिए कराया क्योंकि वहां पर जो है वो उसको ज्यादा टैक्सेस वगैरह पे नहीं करने पड़ते एज कंपेयर टू इंडिया, और वहां पर टैक्सेस वगैरह कम रहते हैं। तो अपने टैक्सेस को बचाने के लिए, क्योंकि टैक्स बचेंगे तो उनका प्रॉफिट ज्यादा होगा। बट यहां पर क्या हो रहा है, प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम इंडिया के अंदर ये सब जो कंपनीज हैं तो ये क्या कर रही है, ये बाहर से रजिस्टर हुई कंपनी ये इंडिया के अंदर पूरा प्रॉफिट कमा रही है, indian इंडियंस को सर्विसेज ऑफर कर रही है, बट इंडिया के अंदर ये टैक्सेस पे नहीं कर रही। तो इसको लेकर जो है ये इस प्रकार की चीजें इंडिया ने लाई थी। और इस ये चीज जो है वो ऑब्वियस ही बात है कि ये इन कंपनीज के लिए थोड़ी गड़बड़ है और ये कंपनी जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स की है, तो इसीलिए यूनाइटेड स्टेट्स की यूएसटीआर जो है वो एक्शन ले रही है, इन्वेस्टिगेशन कर रही है इंडिया के डिजिटल सर्विसेज टैक्स को। क्लियर है यहाँ तक पूरी बात है। हालांकि गाफा में आप लोग को पहले पढ़ा चुका हूँ, एक बार आप और जाकर गाफा को रेफर कर लीजिएगा, प्रीवियस ट्यूटोरियल्स में आपको मिल जाएगा। बाकी मेन जो काम की चीज है वो यूएसटीआर है, क्योंकि ये कई बार जो है वो news पे आ चुकी है, ठीक है। तो ये एक जनरल जानकारी आप लोग को इससे रिलेटेड होनी थी। अब बात करेंगे Khelo India state centres of excellence के बारे में। तो गाइज इसको एस्टेब्लिश किया जा रहा है एट प्रेजेंट, ये स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जो है गाइज ये एस्टेब्लिश कर रही है ये के I S C E को, Khelo India state centres for excellence. और ये खेलो इंडिया स्कीम के अंडर हम लोग को देखने को मिल रही है। हमारी कंट्री के अंदर ओलंपिक परफॉर्मेंस को बढ़ावा देने के लिए, एनहांस करने के लिए ये सेंटर जो है वो तैयार किया जा रहा है। अब ये सेंटर क्या होंगे गाइस, तो यहाँ पर जितने भी हमारे जो स्पोर्ट्स की स्पोर्ट्स की जो भी चीजें होती हैं, जैसे कि स्पोर्ट्स ग्राउंड हो गया, स्पोर्ट्स के इक्विपमेंट्स वगैरह हो गए, जो भी चीज इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह या कुछ भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड, तो उसको एकदम वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए ये सेंटर जो है वो तैयार किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को याद रखनी है। और अभी एट प्रेजेंट आठ स्टेट्स के अंदर ये सेंटर्स हम लोग को देखने को मिलेंगे, कर्नाटका, उड़ीसा, केरला, तेलंगाना, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड। तो ये फर्स्ट फेज में आठ स्टेट्स को चुना गया, फिर उसके बाद और भी स्टेट्स को कवर किया जाएगा। तो यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन स्पोर्टिंग इकोसिस्टम जो है वो डेवलप करने की बात की जा रही है, वर्ल्ड क्लास स्पोर्टिंग फैसिलिटीज जो है वो बनाने की बात की जा रही है और खेलो इंडिया स्कीम के अंडर ये हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये एक जनरल जानकारी आप लोग को इससे रिलेटेड होनी चाहिए। अब इसके अलावा prime minister national relief fund, इस टॉपिक को आप लोग को गाइस एक बार पढ़ना है। ये टॉपिक news में आया हुआ था, इस टॉपिक को मैंने आप लोग को थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को कवर कराया हुआ है। आपको क्या करना है, यूट्यूब के जो सर्च कॉलम है उसमें लिखिएगा आप थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, उसके आगे लिख दीजिएगा ONLY current affair, तो जो सबसे पहला वीडियो मिलेगा वो ये वाला मिलेगा। और इसमें 44 मिनट 59 सेकंड पर, 44 मिनट्स 59 सेकंड पे आप जाएंगे तो आपको ये टॉपिक जो है वो मिल जाएगा, prime minister national relief fund PMNRF का। और ये अभी टॉपिक news में इसलिए आया क्योंकि फाइनेंस मिनिस्टर ने गाइस अप्रूवल दे दिया है कि न, ये जो नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड जो है तो ये जो है इसमें डायरेक्टली अब लोग जो है वो कंट्रीब्यूट कर सकेंगे। ये इसलिए हुआ है गाइस क्योंकि देखो ये वाला जो, ये prime minister national relief fund जो है, इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर केयर्स फंड जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो ये जो है ये, ये आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन से अगेंस्ट हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि इसमें आप आरटीआई नहीं लगा सकते, आरटीआई लगाकर इसमें आप जानकारी नहीं ले सकते कि आपने जो डोनेशन दिए हैं इन बॉडीज में, तो उस बॉडी ने, यानी कि ये जो दोनों बॉडीज हैं इन्हें आपके डोनेशन का क्या उपयोग किया है, तो उसकी जानकारी आप आरटीआई लगाकर हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो बॉडीज हैं गाइस, ये कहा गया कि ये पब्लिक अथॉरिटीज के अंडर हम लोग को नहीं देखने को मिलती हैं और ये राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के अंडर जो है वो नहीं आती हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज थी, तो इसको लेकर अभी पिटीशन वगैरह भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास फाइल हुई थी, तो अब उसमें जो है वो क्लियर जवाब मिल गया था कि ये दोनों बॉडीज जो है इसमें आप इन्फॉर्मेशन गेन नहीं कर सकते कि ये बॉडी के अं-, अंदर जो है वो कितना डोनेशन आया और इस बॉडी ने कितना पैसे जो है वो खर्च किए। देखो स्वाभाविक सी बात है, आप लोग जान रहे हो गाइस कि इतना सारा, अब ये पता है चैलेंज कहाँ से उठा, तो इसके पीछे का भी कारण क्या है, इसके पीछे का कारण सोनू सूद है। अब वो कैसे है गाइस, तो आप जानते हैं कि एक्टर सोनू सूद ने क्या किया था, इतने वो पॉपुलर हो गए थे, इतने सारे लोगों की उनने मदद करी, इवन प्लेन तक से जो माइग्रेंट लेबर्स जो है उनको भिजवा दिया था अपने अपने घरों में, इवन प्लेन तक से, बसेस वगैरह तो दूर की बात है, प्लेन तक से पहुंचा दिया था और, और कंटिन्यूअसली daily बेसिस पर। तो जब वो एक एक्टर पर्सनली इतना सब कुछ कर सकते हैं, तो सरकार ने जो ये सब फंडिंग वगैरह जो शुरू करी थी तो उसका पैसा कहाँ गया, तो उसकी जानकारी मांगने के लिए काफी सारे लोगों ने आरटीआई लगाई, तो आरटीआई का जवाब जो है वो रिटर्न में ये वाली चीज आ गई। फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास पूरा केस वगैरह चल रहा था इससे रिलेटेड। तो देखो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अभी अप्रूवल ये दिया है कि जो भी इंडिविजुअल्स हैं या इंस्टीट्यूशन है तो वो अब डायरेक्टली एनडीआरएफ में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड में, जिससे कि उनको आरटीआई के तहत जानकारी जो है वो मिल सके, ठीक है। तो ये चीज था पूरा मुद्दा, बट आप लोग को मेनली टारगेट किस पे करना है, एक तो पीएम केयर, और ये आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर, और पीएम केयर्स भी मैं आप लोग को ऑलरेडी कवर करा चुका हूँ। और अब थोड़ी सी बात हम लोग नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड की भी करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक जो था वो इसी मुद्दे को लेकर news में था। तो नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड जो सेटअप किया गया था, ये सेक्शन 46 डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 इसके तहत हम लोग को देखने को मिला था। तो क-, हमारी कंट्री के अंदर किसी प्रकार का डिजास्टर होता है या फिर किसी प्रकार की इमरजेंसी जो है वो उत्पन्न होती है, तो उस दौरान इस फंड से पैसा निकालकर उस इमरजेंसी को या फिर उस सिचुएशन को जो है वो खत्म करने में लगाया जाता है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है। और ये पैसा किसके द्वारा मैनेज किया जाता है, ये फंडिंग किसके द्वारा मैनेज की जाती है, पॉइंट टू बी नोटेड, और याद रखिएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा की जाती है। इसके जितने भी एक्सपेंसेस वगैरह जो होते हैं इमरजेंसी के दौरान, तो उसको फुलफिल करने के लिए या फिर उस एक्सपेंसेस जो है उसको मीट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इस फंड को जो है वो मैनेज करती है और इस फंड का इस्तेमाल करती है। और गाइज ये बेसिकली एक सप्लीमेंट्री की तरह भी उपयोग में लिया जाता है, जैसे कि स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड भी होते हैं, हर एक राज्य का जो होता है वो उनका खुद का भी डिजास्टर रिस्पांस फंड हम लोग को देखने को मिलता है कि कोई भी राज्य के अंदर किसी प्रकार की डिजास्टर सिचुएशन डेवलप होती है तो उस दौरान स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड से पैसे निकाल के उस डिजास्टर जो भी होता है तो उसको जो है वो कवर अप किया जा सकता है, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है कि ये जो है नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड, तो ये पैसा भी स्टेट्स वगैरह को ऑफर किया जाता है जिससे कि ये उनको सप्लीमेंट के तौर पर मदद कर सके, यानी कि और उनको एक्स्ट्रा जो है वो इससे पैसे जो है वो मिल सके। और इसमें आपको एक और चीज पता होनी चाहिए गाइस कि ये जो पूरा जो फंडिंग जो होती है ये पब्लिक अकाउंट्स जो होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसके अंडर हम लोग को देखने को मिलती है, उसके अंदर शामिल होती है पब्लिक अकाउंट्स के अंदर। और ये कहा जाता है कि इसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट जो है वो नहीं मिलता, यानी कि इस फंड के ऊपर कोई इंटरेस्ट जो है वो नहीं दिया जाता है। तो ये वाली चीज आप लोग को एक जनरल पता होनी चाहिए। और मेरा आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि पब्लिक अकाउंट्स क्या होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर, इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा। जैसे कि कुछ कुछ चीजें होती हैं, कुछ कुछ अकाउंट्स होते हैं, जैसे कि कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया और consolidated fund of India, public account जो है, तो ये सब चीजें जानकारी आप लोग को अच्छे से कवर अप होनी चाहिए, ठीक है। तो ये स्टैटिक पोर्शन के अंदर आती है कुछ बेसिक चीज, इसका आंसर भी आप लिखकर बताइए, नहीं पता है तो थोड़ा पढ़िए और फिर लिखकर बताइएगा। और पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three. तो देखिए यहाँ पर बात हो रही है हॉर्स शू क्रैब के बारे में। तो देखो इसको घोड़े की नाल केकड़े नहीं बोलना हम लोग को, इसका नाम हॉर्स शू क्रैब है। तो हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इसको हॉर्स शू क्रैब बोलें या फिर हॉर्स शू केकड़ा बोल सकते हैं, ठीक है। बट बाकी इसको घोड़े की नाल मत बोलिए क्योंकि हॉर्स शू जो है वो इसका नाम है एग्जैक्टली। और ये अभी पहली बार international horse shoe crab day हम लोग को जून ट्वेंटी एथ ट्वेंटी ट्वेंटी को देखने को मिला था। ये बेसिकली हॉर्स शू से रिलेटेड लोगों के बीच में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ये, अ, अ, जो डे है अवेयरनेस डे हम लोग को देखने को मिल रहा है, right, international horse shoe crab day. तो क्वेश्चन ये आता है कि हॉर्स शू क्रैब क्या है, तो या, आपको याद रखना ये एक प्रकार का केकड़ा की प्रजाति हम लोग को देखने को मिलती है, बट एक्चुअली में ये एग्जैक्टली केकड़ा नहीं है, क्योंकि आप देखो केकड़े, केकड़े जो होते हैं वो अलग प्रकार के होते हैं, ये ऐसे तो केकड़े होते ही नहीं है। तो ये बिल्कुल ट्रू केकड़ा नहीं है, एब्सोल्यूट केकड़ा नहीं है, ठीक है। ये मरीन और ब्रैकिश वाटर आर्थ्रोपॉड्स हम लोग को देखने को मिलता है, मरीन और ब्रैकिश वाटर में रहता है ये, समुद्री एरिया पे आपको ये मिल जाएगा। और चार एक्सटेंट स्पीसीज यानी कि के-, केकड़े की इस प्रकार की चार स्पीसीज जो है वो पूरी दुनिया भर में हम लोग को देखने को मिलती है, जिनमें से दो स्पीसीज इंडिया में है। नॉर्थ ईस्ट कोस्ट में एक हम लोग को देखने को मिलती है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, और दूसरी सिर्फ एक है टी गिगास स्पीसीज। तो ये हॉर्स शू क्रैब की टी गिगास स्पीसीज है जो कि ओडिशा के बालासोर कोस्ट में हम लोग को देखने को मिलती है। देखो यहाँ पर यह भी क्वेश्चन बन सकता है कि बालासोर कोस्ट जो है वो कहाँ पर है, याद रखिएगा ओडिशा के अंदर ही हम लोग को देखने को मिलता है। यहाँ पर ये वाली प्रजाति केकड़े की पाई जाती है। और गाइस हमारी कंट्री के अंदर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो है इसके तहत जो है ये इसको शेड्यूल फोर के अंदर रखा गया है और यहाँ पर इसको संरक्षण जो है वो दी गई है। तो 2009 से हम लोगों ने इसको संरक्षण जो है वो दे रखी है। इसका मतलब यह है कि इस केकड़े को पकड़ना या फिर इसको मारना जो है वो एक अपराध माना जाता है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए। और इस केकड़े की एक और खासियत है गाइस कि जब डायनासोर इस धरती पे हुआ नहीं करते थे उस दौरान भी ये था, यानी कि आप ये डायनासोर से पुरानी ये स्पीसीज है, राइट। तो ये बताया जाता है इस स्पीसीज की ओरिजिन बहुत पहले की है। इसके अलावा ये मिलियंस में, हजारों करोड़ों की संख्या में जो है ये अंडे देते हैं और इनके अंडे जो है वो मछली खाती हैं और कुछ चिड़िया वगैरह जो है वो इनके अंडे खाती हैं और दूसरे वाइल्ड लाइफ वगैरह, यानी कि ये अपने अंडे, इनके अंडे देने का पर्पस ये होता है कि दूसरे लोगों को भोजन प्रोवाइड कराना बेसिकली, आप ये कह सकते हो। इसके अलावा एक और खासियत इनकी, इनका जो खून होता है वो लाल कलर का नहीं होता, नीले कलर का इनका खून होता है। देखो अब ये ऐसे क्वेश्चन भी बना सकती है यूपीएससी कि अभी रिसेंटली एक स्पीसीज news में थी, और देखो indian फॉरेस्ट सर्विसेज और यूपीएससी का civil services जो है ये दोनों एग्जाम का प्रीलिम्स जो होता है वो एक ही होता है, आपको पता होगा। और फॉरेस्ट सर्विसेज में इन सब स्पीसीज वगैरह के बारे में, फॉरेस्ट वगैरह के बारे में ज्यादा पूछा जाता है। और इस प्रकार की अगर यूनिक चीज आपको दिख रही है तो आप इसको रट के रखो कि ये जो हॉर्स शू क्रैब जो है, केकड़ा जो है हॉर्स शू, तो इसका जो खून है ये नीले कलर का है। क्वेश्चन ये बनेगा कि अभी रिसेंटली news में बताइए किस स्पीसीज का नाम था जिसका जो खून जो है वो नीले कलर का है और इसके खून का उपयोग जो है वो मेडिकल एप्लीकेशंस में किया जाता है बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन को डिटेक्ट करने के लिए, तो मेडिकल फील्ड में इसका उपयोग किया जाता है इसके खून का। तो बताइए कौन सा है वो, तो हॉर्स शू क्रैब आप, क्रैब आपका आंसर होना चाहिए। याद रखना इसका ब्लड जो है वो ब्लू कलर का है। और जो शिकारी वगैरह जो है गाइस वो इसको, इनको खाने वगैरह के लिए जो है वो मारते हैं, बट हालांकि इनको मारना या फिर इनको पकड़ना जो है वो एक अपराध है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 कहता है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को एक जनरल एक आइडिया होना चाहिए, इसके बारे में एक पता होना चाहिए। अब बात करेंगे G I A, G I S A I D के बारे में, global initiative on sharing all influenza data के बारे में। इस टॉपिक को मैंने आप लोग को कवर कराया हुआ है। अभी ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि चाइना ने G I S A I D और W H O World Health Organization के साथ कोरोना वायरस का, का जो, जो सीक्वेंसिंग है, इसके जीनोम की सीक्वेंसिंग, उसको शेयर किया। आप देखो जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होती है, कैसी होती है, तो इसके बारे में पूरी डिटेल में मैंने इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है। जिन बच्चों ने ये वाला टॉपिक नहीं देखा है वो जाकर एक बार देख लीजिए, और मेरे रेगुलर व्यूअर्स इस टॉपिक को एक बार जाकर रिवाइज कर लीजिए। तो देखिए आपको क्या करना है, यूट्यूब के सर्च कॉलम पर अगेन 10 अप्रैल 2020 डालिएगा, उसके आगे लिख दीजिएगा ONLY current affair. सबसे पहला जो वीडियो आएगा वो ये वाला मिलेगा आपको, और इस वीडियो के 12 मिनट 49 सेकंड पे आप जाओगे तो आपको ये टॉपिक जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। इसको एक बार जाकर देख लीजिए। अब बात करेंगे सत्यभामा पोर्टल के बारे में। सत्यभामा पोर्टल जो है गाइस, ये मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा अभी रिसेंटली कोयला मंत्रालय ने शुरू किया है, लॉन्च किया है। सत्यभामा का फुल फॉर्म है science and technology Yojana for Atmanirbhar Bharat in mining advancement. आपको पता होगा इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज को हमने पढ़ा था, आत्मनिर्भर भारत को हमने पढ़ा था, तो उसमें माइंस वगैरह के बारे में भी बात की गई थी कि माइन, माइनिंग सेक्टर को हम लोग जो है वो, अ, मतलब प्राइवेट को दे, यानी कि माइनिंग का जो वो है सेक्टर जो है उसको प्राइवेटाइजेशन के लिए ओपन किया जाएगा, राइट। तो इसके लिए जितने भी अब जैसे टेंडर वगैरह आएंगे तो टेंडर वगैरह के लिए ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन जो होगा इस प्रोजेक्ट वगैरह का, तो उसके लिए ये वेबसाइट हम लोग को देखने को मिल रही है कि जितने भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनको अगर माइनिंग वगैरह का टेंडर चाहिए तो इस वेबसाइट में जाकर वो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर और दूसरी बात, यहाँ पर जो भी प्रोजेक्ट चल रहा है उसकी क्या प्रतिकृति है, उसकी यानी कि उसकी क्या डेवलपमेंट वगैरह हो रही है, ग्रोथ कैसी हो रही है, तो उसकी मॉनिटरिंग भी जो है वो यहाँ पर इस पोर्टल के थ्रू हम लोग को देखने को मिलेगी। तो एक बेसिक आइडिया आप लोग को इस पोर्टल का होना चाहिए, ठीक है। और इस पोर्टल को डिजाइन, डेवलप और इंप्लीमेंट किया जा रहा है एनआईसी के द्वारा, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स के द्वारा, माइन इंफॉर्मेटिक्स डिवीजन के, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए, यानी कि इस सेंटर का माइन इंफॉर्मेटिक्स डिवीजन जो है वो इसको जो है वो कर रहा है, इंप्लीमेंट कर रहा है, डेवलप भी इसने किया है और जो है वो डिजाइन भी इसी ने किया है, ठीक है। तो ये था एक ओवरऑल चीज, इससे इसके बारे में और ज्यादा डिटेल में नहीं आना है आप लोग को। एंड गाइस बस आज के लिए इतने ही टॉपिक्स थे, और अगर आपको टॉपिक्स पूरे अच्छे लगे हैं, पसंद आए हैं, समझ में आया है हर एक चीज, तो आप फटाक से इस लेक्चर को लाइक कर दीजिए और आ, किसी भी आपके सोशल मीडिया अकाउंट पे इस लेक्चर को शेयर कर दीजिएगा। और जाने से पहले मैं आप लोग को आज के होमवर्क दे देता हूँ। देखो जनरल स्टडीज के कुछ टॉपिक्स हैं, ये आप लोग को पढ़ना है। हालांकि ये पूरे टॉपिक्स मैं आप लोग को ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। आज एक मेंस का भी क्वेश्चन मैंने आप लोग के सामने रखा है। संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पहले तो पढ़िए आप। इसके अलावा खेलो इंडिया प्रोग्राम के बारे में आपको पढ़ना है। और ये खेतो नहीं है यार, ये खेलो इंडिया प्रोग्राम है, सॉरी, ठीक है, ये खेतो हो गया, ये खेलो कर दीजिएगा। और इंडिया के अंदर L G B T Q community को जो है वो किस प्रकार से प्रोटेक्शन दी गई है, तो उसके बारे में आप लोग को 120 वर्ड्स में लिखना है, क्योंकि ये L G B T Q news में इसलिए आया कि यूएसए की जो यूएसए की जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने प्रोहिबिट कर दिया है कि किसी भी प्रकार का, यानी कि उन्हें बैन किया कि किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन L G B T Q workers में के अगेंस्ट जो है वो नहीं होना चाहिए। तो ये इसलिए टॉपिक news में था, बट आप लोग को इंडिया के अंदर एल जी बी टी क्यू को किस प्रकार से प्रोटेक्शन दी जा रही है उसके बारे में एक आइडिया भी होना चाहिए, और इससे रिलेटेड अगर कोई कानून है तो उसके बारे में भी आप मेंशन कीजिएगा, और पास्ट में current affairs में भी और क्या-क्या चीज़ें एल जी बी टी क्यू से रिलेटेड आई है उसको भी लिंक करते हुए, मेंशन करते हुए एक 120 वर्ड में अपना आंसर प्रिपेयर करिए, ठीक है। और प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि स्कीम जो है पीएम स्वनिधि, तो ये 5 जून को ये वाला टॉपिक मैंने कवर कराया हुआ था, तो आप 5 जून को जाकर इस टॉपिक को देख सकते हैं। इसी महीने हम लोगों ने कवर किया हुआ ये वाला टॉपिक। ये आत्मनिर्भर भारत के अंदर जो स्ट्रीट वेंडर्स वगैरह जो है उनको बेनिफिट प्रोवाइड कराने के लिए जो स्कीम लाई गई थी वो यही वाली थी। तो ये अगेन news में देखने को मिली थी, तो ये रिपीटेड थी, बट ये आप जो है वो अच्छे से आकर देख लीजिए जिन बच्चों ने नहीं देखी, और जो जो बच्चे ऑलरेडी कवर कर चुके हैं वो एक बार जाकर रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। और ये ये चार जो टॉपिक्स हैं आज के, इनसे रिलेटेड आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। एंड <clears throat> होमवर्क करने से पहले ही आप लोग के लिए नोटिस लिखा है, इंग्लिश हिंदी दोनों में, इसको एक बार पढ़ लीजिए, फिर होमवर्क कंटिन्यू कीजिएगा। और यदि आप UPSC प्रीलिम्स 2020 में अपीयर हो रहे हैं तो आप हमारे इस क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर पर कांटेक्ट करके क्रैश कोर्स से रिलेटेड कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। और यदि आपको इस लेक्चर की PDF चाहिए तो इसकी PDF भी हम लोग हमारे पेड कोर्सेज मेंबर्स को प्रोवाइड कराते हैं, और current affairs के पेड कोर्स को ज्वाइन करने के लिए भी आप इन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, राइट। और ये हमारे कुछ टेलीग्राम के फ्री study ग्रुप्स हैं, इनको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर हम लोग आपको फ्री में study मटेरियल्स प्रोवाइड कराते हैं एंड लेक्चर्स की नोटिफिकेशन अपडेट्स भी आपको वहीं पर मिल जाती है। एंड अभी थोड़ी देर में आप लोग के लिए शुरू होने वाला है एक टॉपिक, यानी कि एक टेस्ट आपका शुरू होगा 10 क्वेश्चन का, इसी के साथ लगा हुआ है टेस्ट है। जैसे ही मैं आपको बाय बोलूंगा टेस्ट शुरू हो जाएगा।
टोटल दस क्वेश्चन होंगे, दस में से आपका क्या स्कोर रहा है वो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा, ठीक है। और वो वाला जो टेस्ट है वो हमारी टीम के द्वारा प्रिपेयर किया गया है। मैं यहाँ पर Current Affairs आपके प्रिपेयर करता हूँ और रा, रात में शाम में सात बजे जो आप लोग का टेस्ट होता है डेली बेसिस पर, तो वो भी मैं ही प्रोवाइड कराता हूँ, मैं ही प्रिपेयर करता हूँ। बाकी अभी जो टेस्ट मिलेगा आपको ये हमारी टीम के द्वारा प्रिपेयर किया गया है। तो चलिएगा इस पर अब हम लोग मिलते हैं कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata. और टेस्ट दीजिए, इसका स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर।